Hello friends, welcome back to my channel. सभी के घरों में फ्रिज का इस्तेमाल तो होता है। गर्मी में, गर्मी के दिनों में फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को फ्रेश रखने के लिए या फिर ठंडा पानी को रखना हो तो इसमें फ्रिज हमारी हेल्प करता है। पर होता क्या है कि एक ही जगह पे अगर कई महीनों तक या इवन सालों तक अगर फ्रिज को एक ही जगह पे रखा जाए या फिर सिलेंडर को, तो फिर टाइल्स पर एक पीले रंग का परत जम जाती है। अगर कहा जाए कि फ्रिज के निशान पड़ जाते हैं या tiles पर या फिर सिलेंडर के निशान पड़ जाते हैं। इसमें से कुछ दाग धब्बे तो ऐसे होते हैं जो बार बार पोछा लगाने से भी साफ़ नहीं होते हैं। अगर आप भी किचन के टाइल्स पर लगे या फिर गैस सिलेंडर के दाग हटाना चाहती हैं तो उसे हटाने के लिए कुछ सिंपल टिप्स मैं लेके आई हूँ। इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो में मैं कुछ आसान टिप्स और ट्रिक्स बताने जा रही हूँ, जिनके हेल्प से आप फ्रिज से पड़े निशान या फिर सिलेंडर से जो निशान पड़ जाते हैं टाइल्स में, उसे आसानी से हटा सकते हैं। आइए जानते हैं उन टिप्स और ट्रिक्स के बारे में जो आपके काफ़ी काम आ सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइल्स से दाग हटाने के लिए सबसे पहला है टूथपेस्ट। टूथपेस्ट दांतों को साफ़ करने के अलावा टाइल्स से में जो मौजूद होते हैं फ्रीज के निशान या फिर गैस सिलेंडर के निशान, उसको साफ़ करने में भी हेल्प करते हैं। टूथपेस्ट की मदद से जिद्दी से जिद्दी दाग या निशान आसानी से चंद मिनटों में ही हटाया जा सकता है। इसके लिए तो सबसे पहले जहाँ पे निशान है, दाग है, वहाँ पे आप पहले पानी से एक दो बार उसको गीला कर दें और जब निशान थोड़ा नरम हो जाए तो आप उस जगह जहाँ पे निशान है उस जगह पे टूथपेस्ट का एक मोटे लेयर लगा दें। टूथपेस्ट अच्छी तरह लगा दें और फिर इसे सूखने के लिए छोड़ दें। जब ये सूख जाए कुछ देर बाद सैंड पेपर से या स्क्रबर की मदद से इसे साफ़ कर लीजिए। इसे निशान बहुत ही आसानी से हट जाएंगे।
नेक्स्ट है बेकिंग सोडा। जी हाँ, बेकिंग सोडा सिर्फ खाने बनाने में नहीं बल्कि टाइल्स से किसी भी तरह के अगर निशान को आसानी से हटाने में भी हेल्प करता है। इसके इस्तेमाल से टाइल्स पर पड़े फ्रिज के निशान या फिर सिलेंडर के निशान को आसानी से हटाया जा सकता है। इसे यूज़ करने से निशान तो हट, निशान भी हट जाएंगे और टाइल्स की रंगत भी वापस आ जाएगी। इसके लिए तो आपको पहले सबसे पहले अराउंड एक लीटर पानी को हल्का गर्म करें। अब इस हल्के गर्म पानी को निशान वाली जगह पे अच्छे से छिड़काव कर दें। अब इस पानी को डालने के बाद उसके ऊपर निशान वाली जगह पे बेकिंग सोडा अराउंड दो चम्मच बेकिंग सोडा को डाल दें और कुछ देर के लिए छोड़ दें। अराउंड 10 से 15 मिनट बाद स्क्रबर की हेल्प से रगड़ कर साफ़ कर लीजिए। इससे फ्रीज के निशान, सिलेंडर के निशान आसानी से साफ़ हो जाएंगे। बेकिंग सोडा और टूथपेस्ट, इसके अलावा सिरका भी टाइल्स को, टाइल्स से फ्रीज के दाग या फिर गैस सिलेंडर के निशान जो लग जाते हैं टाइल्स पे, उसे हटाने के लिए बेस्ट ऑप्शन है। सिरके के इस्तेमाल से भी जिद्दी से जिद्दी निशान को आसानी से हटाया जा सकता है। इसके लिए तो आप सबसे पहले निशान वाली जगह पे पहले उसको गीला करें, इसमें पानी एक दो बार पानी डाल दें, देन उसके बाद उस जगह पे सिरके का छिड़काव करें और सिरके डालने के बाद कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। लगभग पंद्रह मिनट के बाद इस उस जगह पे जहाँ पे सिरका डाले थे स्क्रब से रगड़ कर साफ़ कर लीजिए। अगर इस प्रोसेस से एक बार में निशान नहीं जाता है तो आप इसी इसी तरह से एक बार और साफ़ कर दिए, इससे निशान बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। बेकिंग सोडा, टूथपेस्ट, सिरका, इसके अलावा और भी कई चीज़ें हैं जिसके इस्तेमाल से टाइल्स पर लगे दाग, जो फ्रिज के दाग निशान होते हैं या फिर सिलेंडर के, उसे आसानी से हटाया जा सकता है। जैसे नींबू का रस, नींबू का रस में नमक मिला दें और फिर इसे टाइल्स पे लगाएं, इस इससे भी निशान चले जाएंगे। इसके अलावा चूना, अगर बहुत दाग बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है तो चूना और नींबू का रस को मिक्स करें और देन उस दाग वाली जगह पे लगाएं, इससे दाग बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।